नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे टेंटेक्स फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए दवा का यूज किया जाता है, उसके साइड इफेक्ट्स वगैरह क्या हो सकते हैं, उसकी प्राइस वगैरह क्या है, कैसे आप उसका सही उपयोग कर सकते हैं, कौन सी बीमारी में उसको यूज़ किया जाता है, उसकी प्राइस वगैरह क्या है, और डिटेल में जानेंगे कि उसका डोज कैसा है, किस तरह से आपको ये मेडिकेशन को लेनी है। तो डिटेल में सीखते हैं आज के लेक्चर में टेंटेक्स फोर्ट के बारे में। तो ऐसे ही समझे कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं टेंटेक्स फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है जिसको हम मेंस सेक्सुअल वेलनेस के कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं कि जिसके अंदर एफ्रोडाइसिक इंग्रेडिएंट्स रहते हैं कि जो कम्प्लीटली नेचुरल है, हर्बल इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर प्रेजेंट है, और उसके कारण ये जो मेडिकेशन है स्पेशली पुरुषों के अंदर जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती है अलग अलग, उसको ठीक करने के लिए यूज़ की जाती है। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो हिमालय ड्रग कंपनी जो है उसके मैन्युफैक्चर है। तो हिमालय ड्रग कंपनी के बारे में आपको बता दूं कि काफ़ी पॉपुलर और वेल नोन फार्मास्यूटिकल कंपनी है। इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी जो है कि जो 1930 में एस्टैब्लिश हुई थी और उसका हेडक्वार्टर्स जो है इंडिया में बेंगलुरु में है, कर्नाटका स्टेट के अंदर। अब बात करते हैं ये मेडिकेशन के बारे में डिटेल में। तो टेंटेक्स फोर्ट जो है उसका ब्रांड नेम है और हिमालय ड्रग कंपनी जो है उसके मैन्युफैक्चर है, और ये कम्प्लीटली हर्बल medicine के कैटेगरी में हम उसको इंक्लूड करते हैं। और जब ये आप टेन टैबलेट्स का ये ब्लिस्टर PURCHASE करते हैं तो इस तरह से ये टैबलेट्स आपको आ, मिलती है ब्लिस्टर पैकिंग के अंदर, एक ब्लिस्टर के अंदर टेन टैबलेट्स आपको मिलती हैं। फिर उसके इंग्रेडिएंट्स की हम बात करें, कितने की इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर प्रेजेंट है, तो टोटल तेरह प्रकार के की इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर प्रेजेंट है कि तेरह अलग अलग नेचुरल हर्बल्स इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर प्रेजेंट है कि जो काफ़ी प्राचीन जड़ी बूटी है अलग अलग कि जो पुरुषों के अंदर सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को ठीक करती है। तो शुरुआत से समझते हैं, पहला जो इंग्रेडिएंट है कि जिसका नाम है कस्तूरी तिलक करके, कि जो दस मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। तो ये मेडिकेशन क्या करती है कि जो सेक्सुअल डिजायर्स को एनहांस करने में मदद करता है कि जिसको हम कस्तूरी तिलक कहते हैं, और इसका एक्सट्रैक्ट जो है वो ये टैबलेट के अंदर अवेलेबल है। फिर अब जो अलग अलग पाउडर्स अवेलेबल है वो अब समझते हैं कि अश्वगंधा का 81 मिलीग्राम जितना पाउडर जो है वो एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल होता है कि जो सेक्सुअल फंक्शन को इम्प्रूव करने में मदद करता है। फिर वृद्धारु करके एक इंग्रेडिएंट प्रेजेंट है कि जिसका 32 मिलीग्राम जितनी क्वांटिटी रहती है, वो भी सेक्सुअल डिसऑर्डर्स को ट्रीट करने में जो है वो मदद करता है।
फिर एक इंग्रेडिएंट के जिसको हम कपी काचू कहते हैं कि जिसको कौंच के बीज भी कहा जाता है कि जो 32 मिलीग्राम जितना ये टैबलेट के अंदर प्रेजेंट है। फिर त्रिवंग भस्म कि जो 32 मिलीग्राम जितना है वो भी सेक्सुअल डिसऑर्डर को ट्रीट करने में मदद करता है। शिलाजीत उसके अंदर प्रेजेंट है 32 मिलीग्राम जितना। उसके अलावा हम देखें तो कुमकुमा के जिसको हम क्रोकस सटाइवस कहते हैं कि जो 25 मिलीग्राम जितना ये एक टैबलेट के अंदर अवेलेबल होता है। कपिलु की जिसको स्ट्रिकनस नक्स वॉमिका हम कहते हैं कि जो 16 मिलीग्राम जितना इसके अंदर अवेलेबल है। फिर दूसरा इंग्रेडिएंट हम देखें तो मकर ध्वज करके इसके अंदर एक इंग्रेडिएंट प्रेजेंट है कि जो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने में मदद करता है। फिर अकर करा करके प्रेजेंट है 16 मिलीग्राम जितना कि ये भी एक काफ़ी प्राचीन जड़ी बूटी है, ये इसके अंदर अवेलेबल है। फिर बाला कि जिसको सीडा कॉर्डिफोलिया हम कहते हैं वो 16 मिलीग्राम जितना अवेलेबल है। आ, सालमली उसके अंदर प्रेजेंट है कि जो 16 मिलीग्राम जितना अवेलेबल है। और आखिरी इंग्रेडिएंट हम देखे थे जिसको हम मरीच कहते हैं या फिर पाइपर नाइग्रम के जिसको हम मरी भी कहते हैं कि वो पाँच मिलीग्राम जितना इसके अंदर अवेलेबल है। तो बहुत सारे अलग अलग प्राचीन जड़ी बूटीज ये टैबलेट के अंदर जो है वो प्रेजेंट है। तब बात करते हैं उसके यूज़ के बारे में। तो सबसे पहले ये जो मेडिकेशन है वो पुरुषों के अंदर जो इरेक्टाइल डिसफंक्शन का जो प्रॉब्लम होता है उसको ठीक करने में मदद करता है कि जिसको हम शॉर्ट में ईडी की समस्या कहते हैं। उसी तरह से पीई जिसको हम प्री मैच्योर इजैक्यूलेशन कहते हैं तो उसको भी ठीक करते हैं ये दवा। फिर तीसरा प्रॉब्लम हम देखें तो किसी लोगों के स्पर्म काउंट जो है वो काफ़ी कम होते हैं, ओलिगोस्पर्मिया की कंडीशन होती है, तो ऐसे कंडीशन में उनके स्पर्म काउंट्स को इंक्रीज करने के लिए भी टेंटेक्स फोर्ट को जो है वो दिया जा सकता है। फिर स्पर्म की क्वालिटी समझो कि अच्छी नहीं है या फिर सीमन की विस्कोसिटी कम हो गई है, वीर्य काफ़ी पतला हो गया है, तो ऐसे कंडीशंस को भी ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन दी जा सकती है। फिर लिबिडो कम हो गया है, टेस्टोस्टेरोन कम हो गया है, तो उसको बूस्ट करने के लिए कि आपका टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए, लिबिडो बूस्ट करने के लिए भी ये मेडिकेशन को यूज़ की जा सकती है। अब बात करते हैं उसके डोज के बारे में। तो शुरुआत में जब आप उसको स्टार्ट करते हैं लेने का, तो पहले 30 से 45 दिन तक दो टैबलेट सुबह और दो टैबलेट रात को लेनी होती है और वो कोर्स कंप्लीट होने के बाद आ, हर दिन आपको दो टैबलेट लेनी होती है, एक सुबह और एक रात को। तो इस तरह से उसका डोज तैयार होता है कि जो आपको पैकिंग के ऊपर भी प्रॉपर प्रिंटेड देखने को मिल जाएगा कि यहाँ पे आप पैकिंग के ऊपर भी देख सकते हैं कि उसके डोज की इंफॉर्मेशन जो है वो प्रॉपर दी गई है। फिर उसकी प्राइस की हम बात करें तो उसकी जो लेटेस्ट प्राइस है वो समझो कि आप टेन टैबलेट्स का ये ब्लिस्टर परचेस करते हैं तो वो आपको नाइन्टी रुपीज़ के अंदर पड़ता है।
फिर उसके साइड इफेक्ट्स की हम बात करें तो उसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते, because उसके अंदर जो भी इंग्रेडिएंट है वो सब हर्बल इंग्रेडिएंट्स है। तो जो दूसरे मेडिकेशंस आते हैं जो एलोपैथिक में होते हैं उनके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स होती है। तो इसके कंपेयर में अब तक जितने भी अलग अलग रिसर्च हुए हैं उसके अकॉर्डिंग टू टेंटेक्स फोर्ट की कोई भी साइड इफेक्ट जो है वो देखने को नहीं मिलती। तो ये काफ़ी अच्छी बात है आपके लिए। फिर अब वार्निंग्स की हम बात करें तो खास आपको ध्यान रखना है कि जो हमने उसके थर्टीन इंग्रेडिएंट डिस्कस किए उसमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। तो जस्ट एक ही ये आपको ध्यान रखना है कि उसके इंग्रेडिएंट और उसका लेबल अच्छे से चेक करना है मेडिकेशन को लेने से पहले। अब बात करते हैं उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की। तो ये मेडिकेशन कोई भी ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस नहीं करते, कंप्लीटली सेफ होती है यूज़ करने के लिए। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.